नमो नमः। Sanskrit manjari यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज मैं पुरूष सूक्त पढ़ाऊंगी, जो कि यूजीसी नेट सिलेबस में भी है। पुरूष सूक्त ऋग्वेद का दसवें मंडल का नब्बे नंबर का सूक्त है और इसका ऋषि है नारायण, देवता है पुरुष, छंद है अनुष्टुप और त्रिष्टुप। तो मंत्र को शुरू करते हैं। सहस्र शीर्षा पुरुषः सहस्राक्षः सहस्रपात् स भूमिं विश्वतः वृत्वा अतितिष्ठत् दशांगुलम। इसका अर्थ होता है पुरुषः यानी कि परमेश्वर, परमात्मा, आदि पुरुष। सहस्र शीर्षा यानी कि हजार सिरों वाला, सहस्राक्षः हजार नेत्रों वाला, सहस्रपात हजार पैरों वाला, सह यानी कि वह, वह कौन? पुरुष। भूमि, भूमि को, समग्र ब्रह्मांड को, विश्वत वृत्वा सभी ओर से पूर्ण रूप से व्याप्त करके, आच्छादित करके, दशांगुलम दस अंगुली युक्त, अतितिष्ठत अधिक होकर स्थित है। इसका अनुवाद है परम पुरुष हजार सिरों वाला है, हजार आंख, हजार नेत्रों वाला है और हजार पैरों वाला है। वह पृथ्वी को अर्थात समस्त ब्रह्मांड को सभी ओर से पूर्ण रूप से व्याप्त करके दस अंगुली परिणाम से अधिक होकर स्थित है। दूसरा मंत्र है पुरुषः एव इदं सर्वं यत् भूतं यच्च भव्यम् ऊत अमृतत्वस्य ईशनः अन्नेन अतिरोहति। इसका शब्द का अर्थ देखेंगे। इसका अन्वय है इदं सर्वं पुरुष एव यत् भूतं यच्च भव्यम ऊत अमृतत्वस्य ईशानः यत् अन्नेन अतिरोहति। इदं सर्वम अर्थात यह सब कुछ जो कि दृश्यमान जगत है, पुरुष इव पुरुष ही है, यत् जो कुछ, भूतम यानी कि भूतकाल में हो चुका है, यत् च और जो कुछ, भव्यम भविष्य में होने वाला है, उत और इसके अतिरिक्त, अमृतत्वस्य अमरता यानी कि अविनश्वरता का, ईशानः अधिष्ठाता, यत् जो कि, अन्नेन अन्न से, भोग्य वस्तु से, अतिरोहति यानी कि वृद्धि को प्राप्त करता है, बढ़ता है। इसका अनुवाद है यह सब कुछ जो कि दृश्यमान जगत है पुरुष ही है, अर्थात पुरुष का ही रूप है। जो कुछ हो चुका है और जो कुछ भविष्य में होने वाला है वह भी सब कुछ पुरुष ही है। इसके अतिरिक्त पुरुष अमरता अविनश्वरता का अधिपति है, जो भोग्य वस्तु से यानी कि अन्न से वृद्धि को प्राप्त करता है उसका भी अधिष्ठाता पुरुष ही है।
तीसरा नंबर का मंत्र है एतावानस्य महिमातो जायंश्च पुरुषः पादस्य विश्वभूतानि त्रिपादस्यमृतं दिवि। इसका अर्थ होता है, पहले उसका अन्वय देखेंगे। एतवान अस्य महिमा पुरुषः च अतः जायान विश्वभूतानि अस्य पादः अस्य त्रिपाद अमृतम दिवि। एतावान यानी कि इतना, अस्य इस पुरुष की महिमा, ऐश्वर्य और महिमा, पुरुषः च और पुरुष, अतः जायान इस महिमा से भी बड़ा, विश्वभूतानि समग्र सृष्टि, अस्य पादः इसका चतुर्थ अंश होता है, अस्य त्रि त्रिपात इसका तीन चतुर्थांश, तीन चौथाई भाग, अमृत दिवी अमृत रूप से द्युलोक में है। इसका अनुवाद क्या होता है? इतनी इस पुरुष की महिमा है कि इतनी इस पुरुष की महिमा है और पुरुष इन महिमा से भी बड़ा है। समग्र प्राणी समस्त या समग्र सृष्टि इसका चतुर्थ अंश मात्र है। समग्र सृष्टि विराट पुरुष का चतुर्थ अंश मात्र है। इनका तीन चतुर्थांश अविनाश रूप से अमृत रूप से द्युलोक में अवस्थित है। अब हम चौथा मंत्र को देखेंगे। त्रिपादूर्ध्वः उदेत पुरुषः पादोषेह पुनः ततो विश्वं व्यक्रमशशाननो स्ने अभि। इसका अर्थ होता है, पहले उसका अन्वय देखेंगे। त्रिपाद पुरुषः ऊर्ध्वम् उदेत पुनः अस्य पादः इह अभवत् ततः शासनानसने अभि विश्वं व्यक्रामत। इसका अर्थ शब्दार्थ देखेंगे। त्रिपाद यानी कि तीन पादों से युक्त, त्रिपाद यानी कि तीन पादों से युक्त, तीन चौथाई भाग के साथ, पुरुषः इस विराट पुरुष, ऊर्ध्वम यानी कि ऊर्ध्ववर्ती या द्युलोकवर्ती, उदेत उदेत अर्थात ऊपर को उठ गया, पुनः फिर भी, अस्य पादः इस विराट पुरुष का एक चतुर्थ अंश, इह अर्थात यहाँ पर, अभवत हो गया है या रह गया है, ततः उससे, शासनानसने भोजन करने वाला अर्थात चेतन वर्ग और भोजन न करने वाला अर्थात अचेतन या जड़ वर्ग, चेतन करने वाला और अचेतन वाला, अभी यानी कि पर्यंत, विश्वं यानी कि विविध रूप वाला, सर्वत्र व्यक्रमत, व्यक्रामत अर्थात व्याप्त होकर स्थिर है, स्थित है। इसका अनुवाद क्या होता है? तीन पादों से युक्त पुरुष ऊर्ध्ववर्ती होकर ऊपर को उठा, यानी कि द्युलोक में चला गया, फिर भी इसका एक चतुर्थांश यहीं पर रह गया है। वह पुरुष, यह विराट पुरुष भोजन करने वाला, भोजन करने वाले अर्थात जो चेतन वर्ग है और भोजन न करने वाले अर्थात जो जड़ वर्ग, अचेतन वर्ग है, पर्यंत, उनके पर्यंत विविध रूप में सर्वत्र व्याप्त होकर रह गया है। अब हम पांचवा मंत्र देखेंगे। तस्मात् विराट जायत विराजो अधिपुरुषः सः तो अत्यरिच्यत पश्चात भूमिवथो पुरः। तो इसका अन्वय देखेंगे। तस्मात् विराट अजायत विराजः अधिपुरुषः सः जातः भूमिमधपुरः अत्यरिच्यत। तो शब्दार्थ होता है तस्मात् यानी कि उस विराट पुरुष से, विराट परम पुरुष से उत्पन्न प्रथम तत्व जो है व्यक्त जगत है, अजायत उत्पन्न हुआ है, आविर्भूत हुआ है। विराजः यानी कि विराट नामक जो प्रथम सत्व को अधिपुरुष अधिष्ठाता को रूप, अधिष्ठाता रूप में सह वह जातः उत्पन्न होकर भूमि पृथ्वी या जगत को पश्चात पीछे पृष्ठभाग में अथो और पुरः आगे अत्यरिच्यत अतिक्रमण कर गया है, सबसे आगे बढ़ गया है। इसका अर्थ होता है उस, उस, अम, उससे विराट तत्व व्यक्त जगत उत्पन्न हुआ है, यानी कि उस पुरुष से, उस पुरुष से यानी कि उस विराट पुरुष से व्यक्त जगत उत्पन्न हुआ है। विराट नामक जो प्रथम व्यक्त जगत के अधिष्ठाता का रूप में पुरुष, पुरुष या जीवात्मा उत्पन्न हुआ है, वह उत्पन्न होकर जगत के पीछे और आगे अतिक्रमण कर गया है, अर्थात सबसे आगे बढ़ गया है। छह नंबर का मंत्र देखेंगे। यत् पुरुषेण हविषा देव यज्ञमतन्वतः वसंतो अस्य सिदाज्यं ग्रीष्म इध्म शरद्धवि। तो इसका अन्वय देखेंगे। यथ देवः पुरुषेण हविषा यज्ञम अतन्वत अस्य वसन्तः अज्यम् आसीत् ग्रीष्मः इध्मः शरत् हवि ही चासीत्। यत्र यानी कि जब देवाः दिव्य शक्तियों ने पुरुषेण हविषा पुरुष रूप का हवि के द्वारा यज्ञम यज्ञ को सृष्टि रूप यज्ञ को अतन्वत संपन्न किया।
अस्य इस यज्ञ का वसंतः वसंत ऋतु वसंत ऋतु में आज्यम यानी कि घृत आसित थी, वसंत ऋतु था घृत, ग्रीष्म ग्रीष्म ऋतु इध्मः ईंधन समिध था, शरत शरद ऋतु हवि ही हवि था। इसका अनुवाद होता है जब देवताओं ने पुरुष रूप हवि के द्वारा यज्ञों को संपन्न किया तब इसका वसंत वसंत ऋतु घृत थी, ग्रीष्म ऋतु था ईंधन और शरद ऋतु था हवि। उसके बाद का मंत्र देखेंगे। तम यज्ञं बहिर्षि प्रोक्षन् पुरुषं यातमग्रतः तेन देव यजन्त साध्या ऋषयश्च ये। इसका अर्थ देखेंगे, अन्वय देखेंगे। अग्रतः जातम तम यज्ञं पुरुषं बहिर्षि प्रोक्षन् तेन देवाः ये साध्या ऋषयः च अयजन्त। शब्दार्थ होता है अग्रतः, अग्रतः यानी कि सर्वप्रथम, यातम उत्पन्न हुआ, तम यज्ञम उस यज्ञ अर्थात यज्ञ साधनभूत, पुरुषम पुरुष को, बहिर्षि कुशाओं पर, प्रोक्षण प्रेक्षण किया गया है, जल से अभिषेक किया गया है, तेन उस पुरुष से, देवः देवताओं ने, ये साध्याः जो प्रजापति आदि सृष्टिकर्ता थे उन्होंने, च और ऋषयः ऋषियों ने यज्ञकर्ताओं ने, अयजंत यजन किया यानी कि यज्ञ किया। तो इसका अर्थ होता है सर्वप्रथम उत्पन्न उस यज्ञ साधनभूत पुरुष का कुश पर, कुश जो होता है देवताओं ने कुश पर अभिषेक किया, अर्थात पुरुष का कुश पर रखकर जल छिड़क कर उसे पवित्र किया उस पुरुष का। उस उससे देवताओं ने जो प्रजापति आदि सृष्टिकर्ता उन्होंने और ऋषियों ने यजन किया यानी कि यज्ञ किया। इसके बाद का मंत्र देखेंगे। तस्मात् यज्ञं सर्वभूतः समभृतं पुरुष अज्यं पशून् तान् चक्रे वायव्यान् आरण्यान् ग्राम्याः च ये। तो अन्वय होता है सर्वभूतः सर्वभूतः तस्मात् अज्ञात सॉरी सर्वभूतः तस्मात् यज्ञात् पुरुषदाज्यं संभृतं वायव्यानि अरण्यानि ये च ग्रामाः तान् चक्रे। शब्दार्थ होता है सर्वभूतः जिसमें सभी कुछ होम कर दिया गया हो, ऐसे जिसमें सर्वात्मक पुरुष पुरुष को होम किया गया है। तस्मात् उससे यज्ञात यज्ञ से पुरुषदाज्यम यानी कि दधि मिश्रित जो घी, दधि मिश्रित घी समृतम इकट्ठा किया गया है, उत्पन्न किया गया है। वायव्यानि वायु में विचरण करने वाले, अंतरिक्ष में यानी कि अंतरिक्ष में विचरण करने वाले, अरण्यानि यानी कि जंगलों में रहने वाले पशुओं को, ये च और जो ग्राम्य ग्राम्य पशु है, गाँव में रहने वाले पशु है, तान उन्हें भी चक्रे उत्पन्न किया। तो इसका अर्थ होता है जिसमें सभी कुछ हवन कर दिया गया हो उस यज्ञ से दधि मिश्रित घृत, दधि मिश्रित घृत इकट्ठा किया गया, उत्पन्न किया गया। उस दधि मिश्रित घृत से उस पुरुष ने वायु में विचरण करने वाले वन्य पशु, वायु में विचरण करने वाले पक्षियों, वन्य पशुओं और जो ग्राम्य पशु है उनको उत्पन्न किया। उसके बाद का मंत्र देखेंगे। तस्मद् यज्ञं सर्वभूतः रुचः सामानि यज्ञिरे छन्दांसि जंगिरे तस्मद् यजुः तस्मद् अजायत। तो अन्य देखेंगे, सर्वभूतः तस्मत् यज्ञात् रुचः समानि यज्ञिरे तस्मत् छन्दांसि तस्मद् यजुः अजायत। इसका अर्थ होता है सर्वभूतः जिसमें सभी कुछ हवन कर दिया गया हो उससे, तस्मात् उससे, यज्ञात यज्ञ से, रुचः रुचाएं मंत्र, सामानी यानी कि साम, जग्गिरे उत्पन्न हुए, तस्मात् उससे, छंदांसी गायत्री आदि जो छंद है, तस्मात् उससे, यजुहु यजुस यजुर्वेद के मंत्र, अजायत उत्पन्न हुए। अर्थात जिसमें सभी कुछ हवन कर दिया गया हो ऐसे उस यज्ञ से ऋग्वेद के मंत्र तथा सामवेद के मंत्र उत्पन्न हुए, उससे गायत्री आदि छंद उत्पन्न हुए और उससे यजुर्वेद के मंत्र भी उत्पन्न हुए। तो इसका बाद का मंत्र देखेंगे। तस्मात् अश्वः अजायन्त ये के च उभयादतः गावः जज्ञिरे तस्मात् तस्मात् याता अजायवः अजावयः। तो इसका अन्वय होता है तस्मात् अश्वः अजायन्तः ये के च उभयादतः तस्मात् ह गावः जज्ञिरे तस्मात् अजावयः जाता। तो इसका शब्दार्थ होता है तस्मात् उससे, अश्वाहा यानी कि घोड़े, अजायंत उत्पन्न हुए, ये के जो कोई च और उभयादतः दोनों और दांत वाले, तस्मात् उससे ह निश्चित अर्थ का वाचक। इधर ह का अर्थ है निपात है, निश्चित अर्थ का वाचक है जो। गावह गाय जगीरे उत्पन्न हुई, तस्मात् उससे अजावयः बकरियां तथा भेड़े जाता उत्पन्न हुए। तो इसका अनुवाद होता है उस यज्ञ से घोड़े उत्पन्न हुए, जो कोई ऊपर और नीचे दांतों वाले दांतों वाले जो पशु है उन सब भी उत्पन्न हुए, उससे गायें उत्पन्न हुए, उससे बकरियां तथा भेड़े भी उत्पन्न हुए। इसके बाद का मंत्र देखेंगे। यत् पुरुषं व्यदधुः कतिधा व्यकल्पयन् मुखं किमस्य कौ बाहु का ऊरु पादा उच्यते। तो इसका अर्थ होता है, अन्वय देख लेंगे। यत् पुरुषं व्यदधुः कतिधा व्यकल्पयन् अस्य मुखं किम अस्य बाहु कौ उरु कौ पादौ उच्यते। तो शब्दार्थ होता है यत यानी कि जब, जिस समय पुरुषम देवताओं ने उस विराट पुरुष को व्यदधुः विभक्त किया है, अलग अलग हिस्सों में बांट लिया, कतिधा कितने भागों में, कितने रूपों में, व्यकल्पयन विधि विविध रूप से कल्पित किया गया हो, बांटा गया बांटा गया हो। अस्य इसका, मुखम मुख, किम यानी कि क्या, अस्य इसका, बाहु भुजाएं, कौ कौन थी, उरु यानी कि जंघ, कौ कौन, पाद यानी कि पैर, उच्यते कहे जाते हैं। जिस समय, इसका अर्थ होता है जिस समय देवताओं ने उस विराट पुरुष को विभक्त किया, बांटा, उस समय उसके कितने भागों में अर्थात कितने रूपों में विविध रूप से कल्पित किया गया हो, बांटा गया हो, उस पुरुष का मुख क्या था, इसकी भुजाएं क्या थी, कौन थी, इसकी जगहें और पैर क्या थे। बाद का, उसके बाद का मंत्र है। ब्राह्मणस्य मुखमासीत् बाहुः राजन्यः कृतः उरु तदस्य यद्वैश्यः पदभ्यां शूद्रो अजायत। अन्वय देखेंगे। ब्राह्मणः अस्य मुखमासीत् राजन्य राजन्यः बाहु कृतः यत् वैश्यः तत् अस्य ऊरु पादाभ्यां शूद्र अजायत। ब्राह्मणः अर्थात ब्राह्मण, अस्य इस विराट पुरुष का मुखम मुख था, आसित यानी कि था, राजन्यः यानी कि क्षत्रिय, बाहु दोनों भुजाएं थे, कृता कृतः बनाया गया, उत्पन्न हुआ, तत् वह अस्य इसकी विराट पुरुष की उरु जंघाएं थी, यथ जो वैश्यः वैश्य, और पदभ्याम पैरों से शूद्रः शूद्र अजायत उत्पन्न हुआ। इसका अर्थ होता है ब्राह्मण उस विराट पुरुष का मुख था, अर्थात मुख से ब्राह्मण उत्पन्न हुआ। क्षत्रिय उस विराट पुरुष का दोनों भुजाओं को भुजाओं से उत्पन्न हुआ। जो वैश्य है वह इस विराट पुरुष की जंघों जंघों के रूप में था, जंघों से वैश्य उत्पन्न हुआ, दोनों पैरों से शूद्र उत्पन्न हुआ। और इसके बाद वाला मंत्र है चंद्रमः मनसः जातः चक्षुः सूर्य अजायत मुखात् इंद्रः च अग्निः च प्राणात् वायुः अजायत। अन्वय है मनसः चंद्रमाः जात चक्षुः सूर्यः अजायत मुखात् मुखात् इंद्रः च अग्निः च प्राणात् वायुः अजायत। मनसः मन से चंद्रमा चंद्र जातः उत्पन्न हुआ, सृष्टि हुआ, चक्षुः नेत्र से आंख से सूर्यः सूर्य अजायत उत्पन्न हुआ, मुखात् मुख से इंद्रः इंद्र उत्पन्न हुआ, च और अग्नि अग्नि च तथा प्राणात् प्राणों से वायुः वायु अजायत उत्पन्न हुआ। उस विराट पुरुष के मन से चंद्रमा उत्पन्न हुआ, नेत्रों से सूर्य उत्पन्न हुआ, मुख से इंद्र और अग्नि उत्पन्न हुए तथा प्राणों से वायु उत्पन्न हुआ है। नाभ्या आसीत् अंतरिक्षं शीर्षौ द्यौः समवर्तत पदभ्यां भूमिं दिशः श्रोत्रात् तथा लोका अकल्पयन्। इसका अर्थ होता है नाभ्याः अंतरिक्षम आसीत् शीर्षः द्यौः समवर्तत पदभ्यां भूमिः श्रोत्रात् दिशः तथा लोकान् अकल्पयन्। नाभ्याः यानी कि नाभि से, उस विराट पुरुष की नाभि से अंतरिक्षम अंतरिक्ष आसित था, उत्पन्न हुआ, नाभि से अंतरिक्ष उत्पन्न हुआ। शीर्षः शीर्ष से शीर्ष से द्यौः समवर्तत द्युलोक उत्पन्न हुआ, उद्भुत हुआ। पदभ्याम पैरों से भूमि भूमि, श्रोत्रात् कान से दिशः दिशाएं तथा उस प्रकार लोकान लोकों की अकल्पयन कल्पना की सृष्टि की। इसका अर्थ होता है जो विराट पुरुष की नाभि से अंतरिक्ष उत्पन्न हुआ, सिर से द्युलोक उत्पन्न हुआ, पैरों से भूमि और कानों से दिशाएं उत्पन्न हुई। इस प्रकार उन्होंने लोकों लोगों की इस लोक की संसार की रचना की है। इसके बाद वाला मंत्र है।
सप्तशन परिधय स्त्रीः सप्त समिधः कृताः देवा यद्यज्ञं तन्वानाम् अबन्धन पुरुषं पशुम्। इसका अन्वय देख लेते हैं। यत् देवः यज्ञं तन्वानाः पुरुषं पशुम अबंधन अस्य सप्त परिधयः आसन् त्रिः सप्त समिधः कृता। यत् यानी कि जब, जिस समय देवाः देवताओं ने यज्ञम यज्ञ यज्ञ को तन्वनाः विस्तार करते हुए पुरुष पश, पुरुष पशुम पुरुष रूपी पशु को अबंधन बांध लिया। अत्र अस्य उस यज्ञ पुरुष की सप्त सात परिधयः परिधियां आसन थी। त्रिसप्तह त्रिसप्तह यानी इक्कीस समिधः समिधाएं कृताः की गई थी, बनाई गई थी। जिस समय देवताओं ने यज्ञ का विस्तार करते हुए पुरुष रूपी पशु को बांध लिया था, उसी उस समय यज्ञ पुरुष की सात परिधियां थी और इक्कीस समिधाएं बनाई गई थी। उसके बाद का मंत्र है यज्ञेन यज्ञम अजन अयजंत देवाः तानि धर्माणि प्रथमानि आसन ते ह नाकं महिमानः सचन्त यत्र पूर्वे सद्यः सन्ति देवाः। अन्वय देखेंगे। देवाः यज्ञेन यज्ञम अयजन्तः तानि धर्माणि प्रथमानि आसन महिमानः ह नाकं सचन्त यत्र पूर्वे साध्याः देवाः सन्ति। देवाः अर्थात देवताओं ने यज्ञेन यज्ञ के द्वारा यज्ञम यज्ञ रूप प्रजापति का अजयंत यजन किया, पूजा की, तानी वे धर्माणि धर्म नियम सृष्टि उत्पत्ति के विधान प्रथमानि सबसे मुख्य आसन हुए या थे। वे आ, ते अर्थात वे महिमानः महिमाशाली ह निश्चित रूप से नाक नाक अर्थात स्वर्ग को सचंत प्राप्त करते हैं यत्र यहाँ पर पूर्वे पूर्वकालीन या प्राचीन काल में साध्य देवाः साध्य देव सिद्ध को प्राप्त करने वाला देवता संति रहते हैं या स्थिर है। तो इसका अर्थ क्या होता है? देवताओं ने यज्ञ के द्वारा यज्ञ स्वरूप प्रजापति का यजन पूजन किया। वे देवताओं ने वे धर्म से वे धर्म सबसे मुख्य हुए। तो नियम सृष्टि उत्पत्ति के जो विधान हुए सबसे मुख्य है धर्म। वे महिमाशाली दिव्य स्वर्ग की प्राप्त करते हैं जहाँ प्राचीन साध्य देव रहते हैं। तो ये था पुरूष सूक्त। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और ये वीडियो को लाइक और शेयर करना। धन्यवाद।